Good morning my dear students. ये PAPER हम लोग सॉल्व कर रहे हैं और ये PAPER आपके सीजीएल से लेके CHSL और जितने भी इस तरह के एग्जाम्स हैं जो आपका टीयर वन होता है उन सब में बहुत फ़ायदा पहुंचाने वाला है। तो मेरे साथ ज़रा PAPER को सॉल्व करने का तरीका देखते जाएं। पहला क्वेश्चन इसमें दिया गया है इस PAPER में कि सिनोनिम आपको सेलेक्ट करना है। तो क्या दिया गया है? रिसेप्टेकल। रिसेप्टेकल का मतलब होता है गोदाम, संदूक या भंडार होता है। तो इसका जो सिनोनिम होगा वह कंटेनर होगा। अब इसके कुछ सिनोनिम्स और देख लें, कंटेनर, वेसल और रिपोजिटरी है। एंटोनिम क्या है? आउट बास्केट, सॉबर और अर्जिंग कोई चीज़ होती है। क्वेश्चन नंबर टू में देखें, वैनिटी दिया गया है। तो पहले का सी हो गया। वैनिटी का मतलब घमंड होता है। वैनिटी का सिनोनिम क्या हो गया? कॉन्सीट हो गया, नार्सिसिज्म हो गया, सेल्फ कंसीट और एरोगेंस हो गया। और एंटोनिम क्या हो जाएगा इसका? ह्यूमिलिटी और मॉडेस्टी। तो ह्यूमिलिटी इसमें दिया गया है। क्वेश्चन नंबर टू का डी हो जाएगा। नंबर थ्री में अगर हम बात करें तो नंबर थ्री क्या कहता है? Choose the correctly spelled word. Correctly spelled word क्या है? तो ध्यान दीजिएगा, इसमें अक्विजिशन होगा, थ्री का सी हो जाएगा। अक्विजिशन का मतलब कोई धनार्जन होता है। अक्वायर जो होता है वो वर्ब है, अक्वायर का नाउन जो होता है वह अक्विजिशन हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर में आइएगा और फोर नंबर फोर टू सिक्स आपको देखना है कि क्या गलती है, एरर क्या है। तो फोर में आप देखें, if you permit me to speak the truth I shall state without hesitation that you have done a mistake. Let us see question number four को देखें और आराम से देखेंगे क्या कह रहा है, that you have done a mistake. ध्यान रखिएगा, मिस्टेक के लिए डू का प्रयोग करने के बजाय आप कमिट का प्रयोग, कमिट ए मिस्टेक कर दें या आप मेक ए मिस्टेक का प्रयोग करें। तो चार नंबर में सी गलती होगी, कमिटेड ए मिस्टेक कर दीजिएगा या आप ये भी कर सकते हैं मेड ए मिस्टेक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, I succeeded दिया गया है। सक्सीड के साथ प्रपोजिशन इन लगता है, सक्सीडेड इन हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में succeeded in, I succeeded in, आगे जो दिया गया वर्ब की आईएनजी फॉर्म बहुत सही है। वर्मिन जो होता है, वर्मिन प्लूरल है, चूंकि वर्मिन प्लूरल है इसलिए वर्मिन के साथ आप डज का प्रयोग नहीं करेंगे, वर्मिन के साथ आप किसका प्रयोग करेंगे? सिक्स नंबर में डू का प्रयोग करेंगे। इस प्रकार से बी पार्ट में गलती हो गई। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, अगर then दिया गया है तो जाहिर सी बात है कि then के साथ कंपेरेटिव डिग्री आएगी।
संजोग से चारों में है। तो आप ये देखिएगा साउंड से लाइट जो होता है, थोड़ा सा भी हमको जीएस पता है, तो लाइट साउंड से तेज चलता है, फास्ट होता है, तो फास्ट की जो कंपेरेटिव डिग्री होगी दैट इज फास्टर। तो यहाँ पे सेवन नंबर में हम ए कर देंगे, that is faster. Question number eight को देखें, the man for the purpose never did. आठ नंबर में अगर हम देखें तो यहाँ पे क्या दिया गया, the man for the purpose never did what was expected of him, जो उससे उम्मीद थी उसने कभी किया नहीं। तो कौन से आदमी ने किया, the man employed for the purpose, माने ऐसा आदमी जो उस उद्देश्य के लिए नियुक्त किया गया था उसने कभी भी वह काम नहीं किया जो उससे अपेक्षा की जाती थी। तो एट नंबर का सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन को देखें, there was a serious, nine को देखिएगा, देयर वाज ए सीरियस, क्या सीरियस है, बिटवीन टू ब्रदर्स, दो भाइयों के बीच में। अल्टरेशन, अल्टरेशन का मतलब परिवर्तन हो गया। तो अगर हम थोड़ा सा भी ध्यान दें तो यहाँ पे हमको समझ में आ गया गंभीर क्या होगा, आ, गंभीर जो होगा वो ऑल्टरकेशन होगा, ऑल्टरकेशन का मतलब झगड़ा होगा। तो that is our option nine का ए हो जाएगा, अल्टरकेशन और झगड़ा। To give one self airs, ये आपका ईडियम्स एंड फ्रेजेस दिया गया है। तो ईडियम्स एंड फ्रेजेस में क्वेश्चन नंबर टेन में देखेंगे कि क्या हो जाएगा, बिहेविंग एरोगेंटली, इसका मतलब बहुत सेखी बघारना, नहीं बोलते कि बहुत हवा बांध रहे हैं, तो वही बीइंग बिहेविंग एरोगेंटली हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का, बिहेविंग एरोगेंटली अर्थात घमंड पूर्वक व्यवहार करना, अतः ऑप्शन जो डी होगा वही इसका सही होगा। Eleven at a stone's throw, इसका मतलब बहुत ही निकट, at a stone throw, at a short distance, eleven का ए हो जाएगा। Question number twelve, bone of contention, झगड़े की जड़ होती है, that is bone of contention. तो बोन ऑफ कंटेंशन झगड़े की जड़, cause for quarrel. Thirteen to fifteen देखना है आपको, ये क्या है, one word substitution, thirteen to fifteen, let us see. पहले आप देखिएगा, a person who has lost the protection of the law, जो लॉ का प्रोटेक्शन जिसको ख़त्म हो गया है, ऐसा व्यक्ति अपराधी होता है और गैर कानूनी हो जाता है, आउट लॉ। तो थर्टीन का ए हो गया। फोर्टीन में आप देखिएगा फॉल्सिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट्स का फॉल्सिफिकेशन जो होता है यानी यह क्या है, चौदह का फोर्जरी धोखाधड़ी होती है, डॉक्यूमेंट्स जो इधर उधर कर देता है इंसान, धोखेबाज लोग होते हैं, वो फोर्जरी, फोर्जरी उसको कहलाते हैं, धोखेबाजी का जालसाजी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में आप देखें to make atonement for one sins, इसका मतलब अपने पापों का प्रायश्चित करना। तो अपने पापों का प्रायश्चित करना, दैट इज एक्सपीसी, एक्सपीएट। एक्सपीएट आपको सामने दिया गया 15 में। एक्सपीएट का मतलब ये होता है कि अपने पापों का प्रायश्चित करना। ये हम लोगों का सही हो गया। अगला क्वेश्चन है 16, the boys absented themselves for the 2 days. ध्यान दीजिएगा, फॉर द 2 डेज इन्होंने दिया है। तो अगर हम देखें यहाँ पे फॉर का जो प्रयोग दिया गया है तक के सेंस में, तो जब तक के सेंस में फॉर का प्रयोग दिया गया है तो उसमें परफेक्ट या परफेक्ट कंटिन्यूअस की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन अगर से का बोध होता तो वहाँ पे परफेक्ट या परफेक्ट कंटिन्यूअस, तो फार का एक अर्थ जो होता है वह तक भी होता है। जैसे अगर हम बोलते हैं today I taught for 2 hours, आज मैंने 2 घंटे तक पढ़ाया। और अगर हम ये बोलते हैं कि मैं 2 घंटे से पढ़ा रहा हूँ तो I have been teaching for 2 hours, है ना। मैंने 2 घंटे, अगर इस तरह से हम बोलते हैं मैंने उसे कल से नहीं देखा है, मैंने उसे 2 घंटे से नहीं देखा है, I have not seen him for 2 hours, तो से अगर आ गया तब तो परफेक्ट या परफेक्ट कंटिन्यूअस होगा। लेकिन अगर तक का बोध हुआ है तो वह कोई भी टेंस हो सकता है, अ, पास्ट इंडेफिनिट का प्रयोग यहाँ पे सही हो जाएगा। तो ये हम लोगों का क्वेश्चन नंबर 16, अ, सही हो गया। क्वेश्चन नंबर 17 को देखते हैं। Sir my mother insist on, insist के साथ प्रेपोजिशन ऑन लगता है, और इंसिस्ट ऑन को अगर हम बोलें तो setting up something every day for charity, setting up नहीं होता है, ये सेट असाइड का प्रयोग जो होता है इसका मतलब होता है सेट असाइड। ध्यान दीजिएगा 17 का सेट असाइड का मतलब अलग रख देना, चैरिटी के लिए मतलब दान के लिए कुछ अलग रख देना, किसी प्रयोजन के लिए अलग रख देना, that is set aside. Question number 18, इसमें देखें ही began on a new business, began on चूँकि अगर ऑन ना होता तब तो ठीक है, लेकिन ऑन दिया गया है तो इसमें एम्बार्क ऑन होगा। क्वेश्चन नंबर 18 में एम्बार्क ऑन का मतलब शुरू करना, प्रारंभ करना। Question number 19, I have to say them the truth, say the truth नहीं होता है, टेल द ट्रूथ होता है। टेल द ट्रूथ का मतलब सत्य बताना। क्वेश्चन नंबर 20 ध्यान दीजिएगा, स्पीक द ट्रूथ और सॉरी स्पीक द ट्रूथ हो जाएगा, टेल द ट्रूथ नहीं, स्पीक द ट्रूथ हो जाएगा। Speak the truth, tell a लाई और स्पीक द ट्रूथ हो जाएगा। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है 19 का वह सी हो जाएगा, स्पीक द ट्रूथ। अगर हम I speak the truth की बात करें तो स्पीक द ट्रूथ सत्य बोलना होता है, और टेल ट्रूथ जो, अ, टेल ए लाई जो होता है झूठ बोलना होता है। लेकिन किसी को सत्य बताना अगर होगा तो सत्य बत-, जैसे I shall tell you the truth, जरा सा अंतर समझिएगा थोड़ा सा, अ, अ, इसमें क्या डिफरेंस है, तो बहुत कायदे से समझेंगे तभी मज़ा आएगा। फिर से ज़रा समझिएगा, क्वेश्चन में 19 में पुनः मैं बोल रहा हूँ, उसको समझिएगा। स्पीक द ट्रूथ होता है इसका, टू स्पीक द ट्रूथ का मतलब सत्य बोलना, टू टेल ए लाई का मतलब झूठ बोलना। लेकिन अगर सत्य बताना होता है तो हम ये कहते हैं टेल मी द ट्रूथ, मुझे सत्य बताओ। तो यहाँ पे जो बनेगा दैट इज 19 का ए बनेगा, टेल मी द ट्रूथ। अब आप बोलिएगा क्वेश्चन नंबर 20 को देखिएगा कि द ट्वेंटी, ट्वेंटी में क्या दिया गया, बिटवीन दिया गया, और बिटवीन के बाद जब दो चीज़ें अलग-अलग आती हैं तो वह एंड से जुड़ी होती हैं, और ये सही है, यहाँ पे बीच का भाव है और एंड से जुड़ा है, इसका मतलब नो इम्प्रूवमेंट। अब 21 से 25 तक आपको देखना है, मेरे साथ जरा से इसको देखिएगा कि ये क्या है, कॉम्प्रिहेंशन में कैसे आप इसको करेंगे। सेटल्ड लाइफ एंड कल्टीवेशन।